जैसरे राधिकिष्ण आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पे बहुत स्वागत है आए सुनते हैं कार्थिक शुक्ल पक्ष में पर रहा परदोस व्रत जो की मंगल परदोस व्रत है तो आए आज सुनेंगे मंगल परदोस व्रत की कथा परदोस के व्रत में भगबान शिव माता पारबती और भगबान शिव के रुद्र अवतार भगबान हनुमान का पूजन किया जाता है जिस दिन जो भी परदोस व्रत परता है उस दिन के नाम से उस परदोस व्रत को जाना जाता है हर परदोस व्रत का अपना अपना विशेश महत्वा बताया गया है परदोस का ब्रत हर माह के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की त्रयो दसी तिति के दिन परदोस का ब्रत किया जाता है परदोस का ब्रत जो की जातक करते हैं उन्हें दो गायों को दान करने के बराबर पुन्य फलों की प्राप्ति होती है इस दिन सची सरधा के साथ नियम और निश्ठा के साथ परदोस काल के समय में भगबान शिव माता पारबती भगबान शिव के रुद्र अबतार भगबान हनुमान का पूजन करना चाहिए किसी भी ब्रतिया पूजन में सबसे पहले भगबान गनेश का पूजन किया जाता है तो भगबान गनेश का पूजन करे अस्मरन करे उसके बाद फिर भगबान शिव माता पारबती और शिव परिवार का पूजन करे परदोस का ब्रत यह सभी प्रकार के पापों को नश्ट करने बाला और सभी प्रकार के सुख शम्र इसका भाव नहीं लाना चाहिए, अपने से बड़ों का सदा ही आदर और सम्मान करना चाहिए, महिलाओं का सदा ही सम्मान करना चाहिए, जहां पर महिलाओं का सम्मान होता है, वहां माता इस्तर लक्षमी का वास होता है, इसलिए महिलाओं का सदा सम्मान करे, धर्म कर्म का का करते हुए व्रत को करना चाहिए नियम निश्टा का पारण करें और भगवान कुड़े विधि बिधान के साथ पूजन करें मंगल परदोस के व्रत करने से रोगों से मुक्ति वह स्वास्ते लाव की प्राप्ती होती है तथा भगवान शिव माता परवति का कृपा प्राप् से description में जा करके अपने स्रधा और सामर्थ के अनुसार हमें ब्रामन डक्षिना प्रदान कर सकते हैं तो आए सुनते हैं मंगल प्रदोस व्रत्य की कथा था तो बोलिए प्रेम से भगवान भोले नाथ की जै माता पारवते की जै भगवान हनुमान की जै बहुत समय पहले की बात है कि एक नगर में एक व्रिधा निवास करते थी व्रिधा की हनुमान जी पर गहरी आजथा थी वह प्रतेक मंगल बार को नियम पुरुबक व्रत रख कर हनुमान जी की अराधना किया करते दिन वह ना तो घर को लिपती थी और ना ही मिट्टी खोती व्रिद्धा को व्रत करते हुए अनेको दीन बीत गए एक बार हनुमान जी ने उसकी स्रद्धा की परिक्षा लेनी चाहिए हनुमान जी ने साधु का व्येस धारन कर उस बुढ़िया के पास आए और पुकारने लगे कि है कोई हनुमान भक्त चो हमारे एक्षाओं को पुर्ण कर सके पुकार सुनकर व्रिद्धा बाहर आई और बोली कि आग्या महराज साधु वेस धारी हनुमान जी बोले कि मैं बड़ा भूखा हूँ भूजन करूँगा तू थोड़ी सी जमीन लिप दे व्रिद्धा दोविधा में पड़ गई अंततहा हाथ जोर कर बोली कि है महराज लिपने और मिट्टी खोदने के अतरिक्त आप कोई और दूसरा आग्या हमें दे मैं उसे आवश्य करूंगी फिर हनुमान जी साधु रूपी ने उस बुढ़िया को कहा कि तूम तीन बार प्रतिगया करो उसके बाद उस बुढ़िया ने प्रतिगया कहा कि अब तुम अपने बेटे को बुला मैं उसकी पीट पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा अब तो व्रिद्धा के पै साधू रूपी हनुमान जी ऐसे ही मानने वाले नहीं थे उन्होंने वृध्धा के हाथों ही मंगलिया को पेट के बल लिटवाया और उसकी पीट पर आग जलवाई आग जलाकर दुखी मन से वृध्धा अपने घर के अंदर को चली गई इधर भोजन बनाकर साधू ने मंगलिया को पुकारो ताकि वह भी आकर भोजन ग्रहन करे इस पर वृध्धा अपने बहते आस्वों को पोच कर बोली कि है महराज अब उसका नाम लेकर मुझे ज्यादा कष्ट ना पहुचाओ लेकिन जब साधू महराज नहीं माने तो वृध्धा ने आखिरकार मंगलिय को आवाज लगाई और उस बुढ़िया के आवाज लगाते ही पुढ़िया के पुकारते ही उधर से मंगलिया दोड़ा दोड़ा आ पहुचा मंगलिया को देखकर वृध्धा को आशर्ज हुआ वह साधू के चरणों में गिर पड़ी साधू फिर अपने वास्तविक हनुमान जी भगवान संकर के एक आरवे रुद्र अबतार है और पारवती जी इसी तरह भगतों को शाक्षात दर्शन दे कर करते हैं भौम मंगल परदोश जो भी भगत सची सरधा से इश्य व्रत को करते हैं इस दिन भगवान हनुमान भगवान भूले नात और माता परदोश भौम परदोश के दिन पूरी सची सरधा के साथ नियम वा निश्ठा के साथ पूजन करते हैं व्रत करते हैं उनके सभी परकार के दुखों का अंत होता है उनके सभी ताप और पाप नश्ट होते हैं तथा सभी परकार के शुख और शम्रदी की प्राप्ती होती ह जो भी प्रदोश काव व्रत करते हैं प्रदोश व्रत करने बाले जातक इस दिन सुभा प्रदोश व्रत के दिन ब्रह्म मुहुर्त में उठ करके अपने शभी नित्य क्रियाओं से निर्वित्त हो करके गंगा नदी में या घर के जल में ही थुरा सा गंगा जल मिला करके अश करने जा रहे हैं इस प्रकार से मन में शंकल्प लेना चाहिए और भगवान से प्रातना करने चाहिए कि है भगवान है नील कंठ महादेव आप तो परम ज्यानी हैं सभी प्रकार के शुकों को परदान करने वाले हैं तथा सभी प्रकार के दुखों का अंत करने वाले हैं है प करे और दिन भर व्रत उत्वास रहते हुए भगवान का सुबह और फिर परदोशकाल के समय में भगवान भोले नात और माता पारवति का पूजन करें विधी विधान के साथ पूजन करें इस दिन एक अच्छा सा जगह ले अगर मंदिर में कर रहे हों तो मंदिर में नहीं तो घर पे कर रहे हों तो एक अच्छा सा जगह ले उस जगह को अच्छे से पवित्र करके वहाँ पे एक मंडब बनाए मंडब को पांच रंगों से रंगोली बना कर सजाएं फिर वहाँ पे एक कपड़ा सफेद कप पंच उपचार या खोट शोपचार पूजन विधी के द्वारा उनका पूजन करे। सबसे पहले तो भगवान भोले नाथ को जल से उनका अभिशेक करे। भगवान भोले नाथ ही एक ऐसे देव हैं जो की थोड़े से जल से ही अपने भक्तों के उपर प्रशन हो जाते हैं और अपना क्रपा परसाते हैं। तो भगवान को सबसे पहले जल चढ़ाएं। उसके बाद फिर पंचामरिस से उनका अभिशेक करे। फिर शुद्ध गंगा जल से अभिशेक करे। भगवान को फेर वस्त्र चढ़ाएं। यग्यो पवीत चढ़ाएं। उनको अक्षत, चंदन, पुष्प, पुष्पो की इस मंत्र के द्वारा बिलपत्र चढ़ाएं। इस से तीन जन्मों के पाप नश्ट होते हैं। इस मंत्र के द्वारा भगवान भूले नात को बिलपत्र अरपीत करे। फिर उनके ऊपर भांग, धतूरा, श्मिपत्र आधी चढ़ाए। उसके बाद भगवान को धूप और बिलपत्र आधी चैएं। मंगल परदोश व्रत का कथा सरवन करे, उसके बाद फिर पूरे विधी बिधान के साथ भगवान की आरती करे, इसी परकार से पूजन करते हुए अगले दिन जा करके, फिर सुबा उठ करके, अशनान करके, सुद्वस्त धारन करके भगवान का एक समय पूजन करे, और फिर परदोश व्रत का पारण अगले दिन सुर्योदे के बाद आप परदोश व्रत का पारण कर सकते हैं, तुवासा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो, ऐसे ही ज्यान बर्धक जानकारी आपको प्राप्त करने के लिए हमारे शेनल को लाल बटन दबा करके जय सिर्याथे किष्ण, धन्यबाद